Hello viewers, welcome to my channel LiLi's world. Please please subscribe my channel and thanks for them who subscribe my channel. आज हम गोभी के पकौड़े बनाएंगे। इसके लिए हमें एक फूल गोभी चाहिए जिसको हम floret कर लेंगे। छोटे छोटे फ्लावर्स बना लेंगे उसके, उसमें से निकाल कर, और फिर उसे हम बॉईल करेंगे अच्छे से वॉश करने के बाद में पाँच से दस मिनट के लिए, लाइक थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। गोभी बॉईल करने के लिए हम उसमें इतना पानी डालेंगे कि सारी गोभी उसमें डूब जाए और उसमें हाफ़ टी स्पून नमक डालकर हम उसे बॉईल कर लेंगे। इधर हम अपने मसाले तवा रख देंगे गर्म होने के लिए और मसाले तैयार कर लेते हैं। मैंने काली मिर्च ली है, धनिया लिया है और सौंफ ली है, लौंग ली है, अजवाइन और ज़ीरा। इन सब चीज़ों को मैं अच्छे से dry roast कर लूँगी और dry roast करने के बाद में इनका हम दरदरा पाउडर बना लेंगे। गोभी बॉईल होकर रेडी हो गई है तो इसे एक साइड रख देंगे ठंडा होने के लिए। अब हम batter बना लेंगे बेसन का। बेसन का घोल बनाने के लिए मैंने बेसन लिया है, लाल मिर्च पाउडर लिया है, नमक लिया है, इसमें अमचूर पाउडर भी डालना है, वो मेरे पास नहीं था, और Rice flour भी डालना है। ये सब डालकर अच्छे से batter बना लेंगे, मीडियम कंसिस्टेंसी का, ना ज़्यादा पतला हो ना ज़्यादा गाढ़ा हो, इतना कि गोभी के फूल पर अच्छे से स्टिक हो जाए। हमारे गोभी के फूल ठंडे हो गए तो इसमें हम रोस्टेड Dry masala डाल देंगे और उसको अच्छे से मिक्स करेंगे कि हर फ्लावर पर अच्छे से कोटिंग आ जाए गोभी के ऊपर। ये कोटिंग होने के बाद में अगर मसाला बच जाता है तो वो बेसन में मिक्स कर सकते हैं हम। और फिर हम वन बाय वन कर कर हर floret को एक एक फूल को लेकर बेसन में डिप करेंगे और फ्राई करेंगे। अब मैंने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें मैंने ऑयल डाल दिया है। इसको अच्छे से गर्म होने के बाद में हम पकौड़ियाँ तैयार करेंगे। ये हमारा तेल गर्म हो गया है तो मैं अब वन बाय वन सारी florets जो हैं गोभी के उनको डिप कर कर के इसमें डालूंगी। सारे फूल बेसन के batter में अच्छे से डिप करके इसमें डाल देंगे। इसे हम सेवेंटी परसेंट फ्राई करेंगे और फिर उसके बाद में इसे निकाल कर ठंडा होने के लिए रखेंगे और फिर उसको प्रेस करेंगे हम। या तो हम प्रेस कर कर दोबारा से फ्राई करेंगे या फिर बीच में से कट करके दोबारा फ्राई कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे इसको निकाल दिया, ठंडा होने के बाद में मैं इसे प्रेस कर रही हूँ और प्रेस करने के बाद में मैं इसे कट करूँगी या फिर आ, मैंने दोनों तरीके से करा है, प्रेस करके भी मैं फ्राई कर रही हूँ और कट करके भी कर रही हूँ। तो इसको फ्राई करेंगे हम दोबारा से जब तक कि अच्छा सा गोल्डन कलर ना आ जाए। इस जो बीच में से कटा हुआ पीस है उसमें तो गोभी दिखने लगेगी, उसका अच्छे से कलर दिखने लगेगा गोल्डन ब्राउन होने तक का। फिर इसके बाद में हम इसे निकाल लेंगे। गोभी के पकौड़े रेडी हैं, सर्व करें चटनी के साथ या केचप के साथ। Thanks for watching my video. Please subscribe my channel. Have a good time.